बड़ी खबर से शुरुआत कर रहे हैं। नहीं रहे दिग्गज अभिनेता सतीश कौशिक। सड़सठ साल की उम्र में आखिरी सांस ली है। करीबी दोस्त अनुपम खेर ने जानकारी दी है ट्वीट कर। खबर से बॉलीवुड गलियारे में मातम पसरा हुआ है। तो नहीं रहे दिग्गज अभिनेता सतीश कौशिक, सड़सठ साल की उम्र में आखिरी सांस ली है। अनुपम खेर ने इस बात की जानकारी दी है, ट्वीट किया है, साथ ही अपनी 45 साल की दोस्ती का जिक्र भी किया है सतीश कौशिक के साथ। और साथ ही अनुपम खेर की तरफ से लिखा गया है कि मैंने कभी नहीं सोचा था इस तरह की जानकारी मुझे देनी पड़ेगी सतीश कौशिक के लिए। तो करीबी दोस्त अनुपम खेर ने पेजर का किरदार निभाया था। सतीश कौशिक को 1990 में राम लखन के लिए और उन्नीस सौ सत्तानवे में साजन चले ससुराल के लिए सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार जो है वो मिला था। सतीश कौशिक की स्कूली पढ़ाई दिल्ली में हुई थी। किरोड़ीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एडमिशन लिया और उन्नीस सौ तिरासी में बॉलीवुड में कदम रखा। उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने शशि कौशिक से शादी की और लेकिन शादी के बाद उनके जीवन में दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। उनके बेटे का दो साल की उम्र में निधन हो गया था। तो कुछ समय पहले ही सतीश कौशिक ने अपनी जिंदगी का एक वाक्या भी शेयर करते हुए बताया था कि उन्हें फिल्म मंडी के लिए कास्ट कैसे किया गया था। ये उनके करियर की शुरुआती फिल्मों में से एक थी। सतीश कौशिक अपने लुक्स की वजह से काफी चिंता में रहते थे, लेकिन श्याम बेनेगल की इस क्लासिक फिल्म में उन्हें काम मिल गया था। एक्टर ने कपिल शर्मा शो में इस बारे में भी बात करते हुए कहा था कि उस वक्त उस, मुझे किडनी स्टोन के बारे में पता चला था। मैं अस्पताल में एक्सरे कराकर लौट रहा था, तभी मुझे श्याम बेनेगल जी का फोन आया। उन्होंने मेरी फोटो मांगी, मेरे पास फोटो नहीं थी और ये भी पता था कि फोटो देखकर तो कास्टिंग होगी नहीं। मैंने उस माहौल को थोड़ा इम्प्रोवाइज किया। मैंने उनसे कहा कि मेरे पास अपनी तस्वीर तो नहीं है, लेकिन एक्सरे रिपोर्ट है, मैं अंदर से बहुत कुछ, बहुत अच्छा इंसान हूँ। श्याम जी को इस बात पर बहुत हंसी आई। उन्होंने मुझे कहा कि मुझे फिल्म मंडी में काम मिल गया है और जिसके बाद उनकी फिल्मों में उनके करियर की जो शुरुआत है वो हो गई। किस तरह से कॉमेडी के जरिए उन्होंने लोगों के दिलों पर राज किया और कैसे अनुपम खेर की तरफ से ट्वीट करके ये जानकारी दी गई। जानता हूं मृत्यु हुई इस दुनिया का अंतिम सच है, पर यह बात मैं जीते जी कब अपने जिगरी दोस्त के बारे में लिखूंगा, ये मैंने सपने में भी नहीं सोचा था। 45 साल की दोस्ती पर ऐसे अचानक पूर्ण विराम। Life will never be the same without you Satish. Om Shanti.